नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के एक मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज का मेरा विषय है राहु केतु का राशि परिवर्तन और मीन लगन पर उसका प्रभाव। आज के इस वीडियो में हम ये विचार करेंगे कि मार्च 2019 से राहु जो अपनी कर्क राशि को बदलकर मिथुन राशि में प्रवेश कर रहे हैं, साथ ही केतु जो अपनी मकर राशि को बदलकर धनु राशि में प्रवेश कर रहे हैं, उसका प्रभाव मीन लगन के जातकों पर क्या पड़ेगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि पिछले डेढ़ साल से अगस्त 2017 से राहु तो जो थे वो कर्क राशि में चल रहे थे और केतु जो है वो मकर राशि में चल रहे थे, जो कि मार्च 2019 को अपनी राशि बदल रहे हैं। तो आइए इसका प्रभाव हम देखें मीन लगन की इस कुंडली पर। ये है मीन लगन की कुंडली, जिस कुंडली के पहले भाव पर 12 नंबर की राशि लिखी है, यानी मीन राशि। इसके प्रथम भाव को लगन कहते हैं। तो ये मीन लगन की कुंडली है। प्रथम भाव में मीन राशि, दूसरे भाव में मेष राशि, तीसरे भाव में वृषभ राशि, चौथे भाव में मिथुन राशि, पंचम भाव में कर्क राशि, छठे भाव में सिंह राशि, सप्तम भाव में कन्या राशि, अष्टम भाव में तुला राशि, नवम भाव में वृश्चिक राशि, दशम भाव में धनु राशि, एकादश भाव में मकर राशि और द्वादश भाव में जो है कुंभ राशि। ये मीन लगन की कुंडली है। इस कुंडली में अभी तक मार्च 2019 से पहले तक जो राहु केतु की पोजीशन है वो पोजीशन इस प्रकार थी कि राहु तो जो थे वो पंचम भाव में थे और केतु जो है एकादश भाव में थे। इस प्रकार पंचम और एकादश भाव राहु केतु के अक्ष में आ रखा था। ज्योतिष शास्त्र में कहते हैं कि जो भाव राहु और केतु के अक्ष में आता है उससे संबंधित फल जो है कम हो जाते हैं और फलों की जो फल होते हैं वो भी नेगेटिव ज्यादा हो जाते हैं। पंचम भाव से विचार करते हैं अपन विद्या, बुद्धि व संतान का। विद्या का विचार करते हैं, इसलिए जो विद्यार्थी थे, क्योंकि राहु यहाँ पंचम भाव में बैठा था तो विद्यार्थियों का मन जो है पढ़ाई से भटक रहा था, उनका मन पढ़ाई में लग नहीं पा रहा था, कंसंट्रेशन की पावर, कंसंट्रेशन कम हो पा रहा था पढ़ाई में। इसके अलावा क्योंकि यहाँ से हम संतान का विचार भी करते हैं, इसलिए आपको अपने संतान को लेके कोई ना कोई प्रॉब्लम थी। जो कंसीव करना चाहते थे उनको कोई प्रॉब्लम चल रही थी, या जिनके घर में संतान का जन्म होने वाला था उनको कोई प्रॉब्लम चल रही थी, वो सब प्रॉब्लम जो है आपकी खत्म होंगी और संतान से संबंधित आपको शुभ समाचार मिलेंगे। इसके अलावा प्रेम संबंधों के लिए भी मैं कर्क राशि में राहु के पंचम को चलने को उचित नहीं मानती, क्योंकि इससे क्या होता है संबंधों में गलतफहमी आती है, आपस में भ्रम बढ़ते हैं। वो स्थिति अब समाप्त हो जाएगी, क्योंकि राहु यहाँ बैठ के नवम पंचम से पंचम को भी देख रहा था। एक दो तीन चार पाँच, यानी पंचम भाव और नवम भाव दोनों राहु से पीड़ित थे, जिसके कारण आपको प्रेम संबंधों में बहुत बाधा आ रही थी, जो बाधा अब समाप्त हो जाएगी। अब राहु तो जो है वो कर्क राशि से मिथुन में आ जाएँगे और केतु जो है वो मकर राशि से धनु में आ जाएँगे। आप इस बात में देखिए कि राहु और केतु राशि बदल रहे हैं तो राहु कर्क से मिथुन में आ रहे हैं और केतु मकर से धनु में आ रहे हैं। जबकि जनरली क्या होता है कि ग्रह जब राशि बदलता है तो वो अपने आगे की राशि में जाता है, तो कायदे से तो ग्रह को कर्क से सिंह में आना चाहिए था, पर ऐसा नहीं हो रहा। इसका रीजन क्या है कि राहु और केतु क्या वक्री ग्रह हैं, वक्री ग्रह हैं इसलिए उल्टे चलते हैं। इसलिए राहु जो है वो कर्क से मिथुन की तरफ चला गया और केतु जो है मकर से धनु की तरफ आ गया। अब आपकी कुंडली का चौथा भाव और दसवां भाव ये राहु केतु के अक्ष में है।
अब इसका प्रभाव मीन लगन के जातकों पर क्या पड़ेगा इसके बारे में हम देखेंगे। अब क्या हुआ कि दशम भाव में आपका क्या है, उच्च का केतु आ गया धनु राशि में, और आगे चल के क्या होगा कि 28 मार्च से लेके 20 अप्रैल 2019 तक आपका लग्नेश गुरु भी इसमें उच्च का अपनी स्वराशि में बैठ जाएगा केतु के साथ, यानी लग्नेश और दशमेश गुरु की युति हो जाएगी केतु के साथ 28 मार्च से लेके 20 अप्रैल तक। उसके बाद गुरु अपनी राशि में वापस चले जाएंगे वृश्चिक राशि में, और उसके बाद गुरु जो है बारह दोबारा 15 नवंबर से फिर आकर केतु के संग युति बना लेंगे। तो इस हिसाब से लग रहा है कि मीन लगन वाले जातकों के लिए दशम भाव बड़ा पावरफुल हो गया है। दशम भाव पावरफुल हो गया जो उनको कार्य क्षेत्र में सफलता दिखाई देती है। अगर वो पॉलिटिक्स में है तो 100% सफलता के रास्ते आगे बढ़ रहे हैं। वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, कुछ भी करना चाहते हैं, उनको सफलता, या नौकरी कर रहे हो सफलता मिलेगी। राहु की दृष्टि, केतु की दृष्टि आपके धनभाव पर भी है। 1 2 3 4 5, आपको धन का भी लाभ होगा। आप अगर सरकारी नौकरी में हैं तो सरकार से आपको लाभ मिलेगा। शत्रु भाव पे भी केतु की दृष्टि होने के कारण आपके शत्रु परास्त होंगे। राजनीति में सफलता पाने का बहुत अच्छा योग है। साथ ही चतुर्थ भाव और दशम भाव राहु केतु के अक्ष में है, ये संकेत दे रहा है कि आपकी विदेश यात्रा भी होगी। इसके अलावा बाकी तो पॉजिटिविटी है ही कि संतान के संबंधी समस्याओं का निवारण हो गया, विद्यार्थी का मन पढ़ाई में लगेगा, प्रेम संबंधों के लिए स्थिति उत्तम है। अब हम बात करें उन लोगों की जो सरकारी नौकरी में है। सरकारी नौकरी में है, उनका राहु केतु के अक्ष में आ गया चौथा और दसवां भाव, तो आपका सरकारी नौकरी में ट्रांसफर हो सकता है। और ट्रांसफर भी ऐसा हो सकता है कि आपको घर से दूर जाना पड़े, क्योंकि चौथे भाव में राहु आ गया। चौथे भाव में राहु आने से घर का सुख कम हो जाता है, इसलिए हो सकता है आपको घर से दूर जाना पड़े। और चौथे भाव में राहु रहेगा तो मन में सुख संतोष की आपको कमी रहेगी, रात को नींद में प्रॉब्लम आएगी। साथ ही आपके लिए जरूरी है कि अपने माता पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें, पिता का माता के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। इसके साथ ही राहु केतु जो है इनकम तो लाएंगे, साथ ही आपके खर्चे भी बढ़ाएंगे। हाँ, ये बात हो सकती है कि राहु केतु आपको कुछ नया काम करने का विचार दे देंगे। जैसे आप बिजनेस करते हो तो कुछ नया बिजनेस प्लान कर सकते हो, कोई जॉब में कर रहे हो तो जॉब में कुछ और नया काम का प्लान कर सकते हो, कोई और तरक्की का काम कर सकते हो, क्योंकि राहु केतु जो है आपको बढ़ावा देते हैं, बूस्ट देने वाले ग्रह हैं। पर मैं आपसे तब भी कहूंगी कि आने वाले डेढ़ साल में किसी भी बात की प्लानिंग करें तो बहुत सोच विचार के करें, क्योंकि आपका चौथा व दसवां भाव राहु केतु के अक्ष में है। जब तक आप किसी चीज़ के बारे में पूरी तरह कॉन्फिडेंस ना हो, आप डिसीजन ना लें और अपने ट्रांसफ़र का ध्यान रखें, कहीं ऐसी जगह ट्रांसफ़र ना हो जाए जहाँ आपके लिए नौकरी करना मुश्किल पड़े। पर ओवरऑल मैं मानूंगी, क्योंकि जब मार्च और अप्रैल, उसके बाद नवंबर के बाद जब गुरु यहाँ पर रहेगा दशम भाव में, तो आपको शायद इसकी इस काम के संबंध में प्रॉब्लम कम होगी, क्योंकि गुरु के साथ जब केतु की युति हो जाएगी तो पताका योग बनेगा और आपके काम के क्षेत्र में आपका सम्मान बढ़ेगा, मान मिलेगा, प्रतिष्ठा मिलेगी। इस प्रकार मीन लगन वाले जातकों के लिए राहु केतु का गोचर बड़ा शानदार आया है। उनको काम के संबंध में सफलता दिखाई दे रही है। विदेश यात्रा हो सकती है, राजनीति में सफलता मिल सकती है। इसके साथ ही दर्शकों, मैं अपना वीडियो समाप्त कर रही हूँ। वीडियो समाप्त करने से पहले मेरी उन सभी दर्शकों से प्रार्थना है जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा कि कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जब भी मैं अपने वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।